नमस्कार दोस्तों, मैं रुचि वर्मा, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पे। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन के बटन दबाइए, जिससे आने वाले हमारे अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।
आज हम बनाएंगे आलू सेम की चटपटी सब्जी और उसके साथ हम बनाएंगे बेसन की रोटी। बेसन की रोटी आलू सेम के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। 500 ग्राम हमने सेम लिए हैं, इसे हम छील कर साफ़ कर लेंगे। हमने सेम बीज वाले लिए हैं। सेम को हमने साफ़ कर लिया है और तीन हम आलू ले रहे हैं, इसे भी हम मीडियम साइज़ में काट लेंगे। सेम के बीज को हमने अलग कर लिया है। मुलायम बीज को हमने सेम में ही रखा और टाइट बीज को हमने अलग कर लिया है। गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा दी है, कढ़ाई गर्म हो चुकी है। अब इसमें हम तेल डालेंगे। आलू सेम की सब्ज़ी को हमने कई पानी से साफ अच्छे से धुल लिया है। तेल भी अच्छा गर्म हो चुका है। अब इसमें एक छोटा चम्मच हम जीरा डालेंगे। जीरा अच्छे से चटकने लगा है। अब मीडियम साइज़ में कटे हुए दो बड़े प्याज और मीडियम साइज़ में कटी हुई तीन से चार हरी मिर्च इसमें डाल देंगे और इसे चला लेंगे। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, प्याज को हल्का सॉफ्ट होने तक ही हमें पकाना है। प्याज सॉफ्ट हो चुका, अब इसमें अदरक लहसुन का हम पेस्ट डालेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, इसे हम चला लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट पक चुका है। अब इसमें मीडियम साइज़ में कटे हुए दो बड़े टमाटर डालेंगे हम, इसे हम चला लेंगे। टमाटर हल्के सॉफ्ट हो चुके, अब इसमें हम हींग डालेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, नमक स्वादानुसार, लाल मिर्च स्वादानुसार, एक चम्मच हम बेसन डाल रहे हैं इसमें। बेसन डालने से हमारी सेम बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होती है। इसे हम चला लेंगे। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम आंच में पकाएंगे। दो से तीन मिनट हो चुके, अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे और इसे हम मीडियम आंच में ढककर चार से पाँच मिनट के लिए पका लेंगे।
मसाले को पकते हुए चार से पाँच मिनट हो चुके अब इसे हम खोल कर देख ले रहे हैं। इसे हम चला लेंगे। सभी मसाले और बेसन बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। अब मसाले में हम सेम के बीज को डालेंगे और इसे चला लेंगे। सेम के बीज टाइट होने के कारण इसे हम तीन से चार मिनट के लिए मीडियम आंच में ढककर पका लेंगे। ढककर पकाने से सेम के बीज बहुत ही अच्छे से पक जाएँगे। अगर हम सेम के साथ ही बीजों को डालेंगे तो हमारे बीज थोड़ा टाइट रह जाते हैं। सेम के बीज अच्छे से पक चुके हैं। अब इसमें आलू सेम हम डाल देंगे और इसे हम चला लेंगे। आलू सेम की रेसिपी में हमें पानी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर इसमें हम पानी डाल देंगे तो हमारी सब्ज़ी फीकी लगेगी। दस मिनट के लिए ढककर हम आलू सेम की सब्ज़ी को बिल्कुल स्लो आंच में पका लेंगे और बीच-बीच में इसे चलाते भी रहेंगे। आलू सेम की सब्ज़ी जब तक पक रही तब तक हम बेसन की रोटी की तैयारी कर ले रहे हैं। ढाई सौ ग्राम हमने बेसन लिया है। बारीक कटा हुआ एक बड़ा प्याज बेसन में हम डाल देंगे और इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। बेसन में प्याज अच्छे से मिला दिया है। थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम बेसन के आटे को गूँथ लेंगे। पानी हमें एक साथ नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। बेसन में प्याज डालने से बेसन की रोटी बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बेसन का आटा गूँथकर तैयार है। अब इसमें एक चम्मच हम सरसों का तेल डालेंगे। तेल डालने से बेसन का आटा हाथों में चिपकता भी नहीं है और बेसन की रोटी भी बहुत ही करारी बनकर तैयार होती है। आटा गूँथकर तैयार हो चुका। अब इसे 10 मिनट के लिए हम ढककर रख देंगे। सब्जी को पकते हुए भी पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम खोलकर देख ले रहे हैं। इसे हम चला लेंगे। सब्जी अभी हमारी पककर तैयार नहीं, इसे पाँच मिनट के लिए ढककर हम और पका लेंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम खोलकर देख ले रहे हैं। आलू सेम की सब्जी पक चुकी है। आलू सेम की सब्जी को हम तीन से चार मिनट के लिए खुला पका लेंगे तेज़ आंच में। इससे जो हमने बेसन डाला, इससे हमारी सब्जी बहुत ही करारी बनकर तैयार होगी। गैस को अब हम बंद कर देंगे। अब इसमें हरा धनिया पत्ती डाल देंगे। हमारी चटपटी मसालेदार आलू सेम की सब्जी बनकर तैयार है।
आटे को रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं। अब इसे हम खोल कर देख ले रहे हैं। आटा भी अच्छा से सॉफ्ट हो चुका है। अब इसकी मीडियम साइज़ में हम लोई बना लेंगे। आप अपने मन पसंद अनुसार बेसन की रोटी पतली या मोटी बनाकर खा सकते हैं। हम मीडियम साइज़ की लोई ले रहे हैं और मीडियम साइज़ की रोटी बनाएंगे। बेसन की रोटी थोड़ी सी मोटी अच्छी लगती है। लोई को हमने काफ़ी अच्छे से मुलायम कर लिया है। अब इसमें हमने सूखा आटा लगाया। अब इसे हम बेल लेंगे। रोटी को आप बेलकर भी बना सकते हैं या आप इसे हाथ से भी बढ़ाकर बना सकते हैं। रोटी अच्छे से गोल बनकर तैयार हो चुकी है। तवा हमने पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तवा अच्छे से गर्म हो चुका है। अब इस पे हम रोटी डालेंगे। रोटी को हमें बिल्कुल मीडियम आंच में पकाना है, तेज़ आंच में हमें नहीं पकाना है। एक तरफ से रोटी अच्छे से पक चुकी है। अब इसे हम पलट देंगे। बेसन की रोटी तवे पे अच्छे से दोनों साइडों से पक चुकी है। अब इसे हम हटा देंगे। अब इसे हम डायरेक्ट गैस पे पकाएंगे। गैस को हमें बिल्कुल स्लो रखना है। स्लो आंच में ही अपनी रोटी को हम पकाएंगे। दोनों साइडों से बेसन की रोटी बहुत ही अच्छी करारी बनकर तैयार है। अब थोड़ी गैस की फ्लेम को हम तेज़ कर देंगे और तेज़ आंच में इसे एक मिनट के लिए पका लेंगे। बेसन की रोटी पककर तैयार है। बहुत ही करारी बेसन की रोटी पककर तैयार है। इसी तरीके से हम अपनी सभी बेसन की रोटियों को पका लेंगे। बेसन की रोटी अगर आप थोड़ा सॉफ्ट खाना पसंद करते हैं तो आप इसे तेज़ आंच में भी पका सकते हैं। अब इसमें हम एक बड़ा चम्मच देसी घी डालेंगे और इसे अच्छे से लगा लेंगे। आप देसी घी की जगह बटर भी लगा सकते हैं। आलू सेम की सब्जी के साथ खाइए बेसन की करारी रोटी, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगती हैं।
फ्रेंड्स, आपको हमारा वीडियो कैसा लगा प्लीज़ आप हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं आपसे आने वाली अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय।